नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं CineMahaul और मैं अजय ब्रह्मात्मज। आज मैं गोविंदा की बात करूंगा। कल सोशल मीडिया स्क्रॉल करते समय अचानक से एक संदेश दिखा, एक अपडेट दिखा कि गोविंदा का नया वीडियो आ चुका है, प्रेम करूछू। मुझे भी जिज्ञासा हुई, मैं तुरंत उस लिंक से गया और जाकर देखा तो गोविंदा एक नया म्यूज़िक वीडियो लेकर के आए हैं और यह उनके चैनल से आता है। GovindaRoyalles नाम का यह चैनल है और मुझे बहुत खुशी हुई कि इस उम्र में वे इतने एक्टिव हैं और अपने तरीके से खुद को अभिव्यक्त करना है, जो उनकी खूबी है डांस, और जो जिस तरीके का वे डांस करते हैं, जिसके हम लोग मुरीद रहे हैं, उस तरीके के डांस को लेकर वे आज भी पेश हो रहे हैं। कुछ लोग कह सकते हैं, मेरे एक दोस्त की प्रतिक्रिया थी कि अरे अब ये बूढ़ा बंदर क्या करेगा। नहीं, ये बूढ़ा बंदर नहीं है। होता यह है कि अपने कैरियर में हम एक मुकाम के बाद ढलान पर आते हैं और धीरे-धीरे हमारी मांग कम हो जाती है। ऐसे में जो भी समझदार, ज़हीन और विवेकपूर्ण व्यक्ति हैं, वे अपने लिए न कोई न कोई रास्ता खोजते हैं अभिव्यक्ति का, और गोविंदा ने यह रास्ता खोजा है। हमें इसका समर्थन करना चाहिए, हमें उनके चैनल को सब्सक्राइब करना चाहिए, उनके वीडियोस देखने चाहिए। मैंने जाकर देखा, यह चैनल 2 सितंबर 2021 को आरंभ हुआ है और अभी तक इसे अट्ठासी लाख पाँच हज़ार आठ सौ इक्कीस लोगों ने देखा है। सब्सक्राइबर की संख्या तिरानवे हज़ार पाँच सौ है। सब्सक्राइबर इतने कम हैं, यह देख कर के मुझे थोड़ा आश्चर्य हुआ, क्योंकि गोविंदा इतने पॉपुलर रहे हैं और अगर आप उनके प्रशंसक रहे हैं तो आपको जाकर इस चैनल को तुरंत से तुरंत सब्सक्राइब करना चाहिए और गोविंदा को बढ़ावा देना चाहिए। मुझे यह भी लगता है कि इस चैनल पर सिर्फ तेरह वीडियो हैं अभी तक, और तेरह वीडियो पर ही अट्ठासी लाख का व्यूज़ मिल जाना कोई छोटी-मोटी बात नहीं होती है। यह कहीं ना कहीं गोविंदा की पॉपुलैरिटी की बात बताती है। हाँ, ये है कि आज का मीडिया इसको उस तरीके से अग्रसारित नहीं करता है, न इसके बारे में बातें करता है, क्योंकि गए ज़माने के हीरो की चिंता किसे है, गए ज़माने के हीरो के बारे में कौन सोचता है, गए ज़माने के हीरो की बातें कौन करता है। मेरा आप सभी से आग्रह होगा कि यहाँ जाएं और गोविंदा की वीडियो देखें। अगर आपको पसंद आते हैं, और जो कि मुझे यकीन है कि आपको पसंद आएंगे, तो उसे सब्सक्राइब करें, उनके वीडियोस देखें और वहाँ कमेंट भी करें। मैं गोविंदा का मुरीद रहा हूँ, खुद गोविंदा से कितनी बार मिल चुका हूँ और गोविंदा को जानता हूँ। हाँ, गोविंदा बीच में मानसिक असंतुलन से गुजरे और उन्होंने कुछ भारी गलतियाँ की जिसकी वजह से कह सकते हैं कि आज उनकी यह स्थिति बनी हुई है। नहीं तो हम देख रहे हैं कि उनके उम्र के कितने कलाकार आजकल एक्टिव हैं और फ़िल्मों में काम कर रहे हैं। मुझे लगता है कि गोविंदा भी सोचें और विचार करें और उनके करीबी उन्हें बताएँ और गाइड करें। निश्चित रूप से वह आज भी हम सभी के आदर्श हो सकते हैं, हम सभी के प्रिय हो सकते हैं। तो गोविंदा आपको बधाई। और मैं बता दूँ कि इस चैनल पर कुछ एक वीडियोस को लाखों करोड़ों लोगों ने देखा है, तो आप भी देखें। जय गोविंदम। शुक्रिया, मेहरबानी, धन्यवाद।